नमस्कार, आप सभी का स्वागत है NKP Production में। और आज मैं जो आपको अपडेट देने जा रहा हूँ वो Doranda college से रिलेटेड है। Doranda college ranchi जो है उसका जो है PG से रिलेटेड है। PG का जो है M A, M S C, M Com, उसका जो है आपका लिस्ट आ चुका है, पहला लिस्ट Admission का। और डेट जो आपको दिया गया है सत्रह दस दो हज़ार बाईस से लेकर के इक्कीस दस दो हज़ार बाईस तक का दिया गया है। तो आपको बता देना चाहेंगे इसमें जैसे आप Doranda college के वेबसाइट पे आते हैं, आपको इसमें क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं वहाँ पे देखिए आपका इस तरह का नोटिस निकलता है। ये आपका जैसे आप इसको कट करते हैं यहाँ पे देखिए आपका साइंस, आर्ट्स और कॉमर्स तीनों का दिया हुआ है कि मेरिट लिस्ट कैसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। आपका खास डेट बता दें कि सत्रह दस दो हज़ार बाईस से लेकर के इक्कीस दस दो हज़ार बाईस तक है। तो उसी तरह समय तक आपका Admission फर्स्ट लिस्ट का हो पाएगा। अगर सेकेंड लिस्ट की बात करें तो आपका सेकेंड लिस्ट इक्कीस के बाद में ही आएगा। उसके बाद देखिए आपको मेरिट लिस्ट कैसे डाउनलोड करना है। तो यहाँ पे देखिए नॉर्मली आप इस पर जैसे क्लिक करते हैं तो आपका डाउनलोड नहीं हो रहा है। अगर कंप्यूटर से करते हैं तो तुरंत आपका हो जाएगा, नहीं हो रहा है आप मोबाइल से कर रहे हैं नहीं हो रहा है तो इसको क्या करें, दबा करके रखिए, एक बार प्रेस करके open and new Chrome tab होगा उसमें आप क्लिक कीजिएगा। क्लिक कीजिएगा, ये आपका यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। जैसे देखिए यहाँ पे डाउनलोड हो रहा है, जैसे कॉमर्स का डाउनलोड होता है, आप इसके क्लिक करके आप पीडीएफ में देख लीजिएगा, आपका ये सारा आपका निकला हुआ है, ये सारा चीज़ आपका दिया गया है। इसमें आपका प्रोसेस क्या है Admission लेने का, तो प्रोसेस जो है Admission लेने का वो प्रोसेस मैं बता देना चाहूँगा कि इसमें अभी आपको आ, फिजिकल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का कोई लिखा हुआ नहीं है आपका मेरिट लिस्ट में। यहाँ डायरेक्टली कहा गया है स्टूडेंट को कि जैसे कॉमर्स के लिए लास्ट, आ, ये जो लास्ट डेट दिया गया है, डेट सोलह दस दो हज़ार बाईस आपका लिखा हुआ है। तो उसी तरह से आपको इसमें देखिए आपका, आपको क्या करना है, मतलब कि ये सोलह को आपका पब्लिश किया गया है, लेकिन आपका जो है Admission लेने का जो है सत्रह से लेकर के इक्कीस के बीच में है। वहीं आपको बताया स्टूडेंट का जिनका नाम आ चुका है लिस्ट में उसको क्या करना है, फर्स्ट उसको क्या करना है, डायरेक्टली आपका PG का Admission आप चांसलर पोर्टल के थ्रू से लेंगे। उससे पहले आपको क्या करना है, एक आपको अंडरटेकिंग फॉर्म सबमिट करना होगा। जैसे कि ये जो अंडरटेकिंग फॉर्म आप देख रहे हैं इसको निकालना है प्रिंट, इसमें अपना डिटेल भरिए, उसके बाद इसमें सिग्नेचर कीजिए। उसके बाद में जो ये लिंक आपको दिया गया है, लिंक यहाँ पर W W W dot Doranda college dot com oblique new oblique undertaking, इसमें जो है आपको जाना है। वहाँ जा कर के आप अपना अंडरटेकिंग फॉर्म जो इसको आप साइन करेंगे, इसको साइन करेंगे, इसको अपलोड करना है, अपलोड कीजिएगा। उसके बाद में आपको चांसलर पोर्टल में लॉगिन करना है। चांसलर पोर्टल में आप लॉगिन करेंगे, जैसे ही देखिए आपका पहला स्टेप मैंने बताया कि Admission के अंडरटेकिंग फॉर्म इतना से इतना तक है। सेकेंड स्टेप में आपको यहाँ पे दिया गया है कि आप उसमें अंडरटेकिंग फॉर्म को आप सबमिट करेंगे। उसके बाद में आपको चांसलर पोर्टल में जाना है। चांसलर पोर्टल में जा कर के आप उसमें आप चांसलर पोर्टल में जा कर के पेमेंट करना होगा। पेमेंट करेंगे, आपका जैसे अप्रूवल मिल जाता है, पेमेंट करेंगे। पेमेंट करने के बाद जो रिसिप्ट निकलेगा, रिसिप्ट को भी आपको रखे रहना है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम में आपको उसको सबमिट करना है। उसके बाद आपको बता देना चाहेंगे कि request of Admission after the last date will be not entertain, मतलब कि आपका जो है कि आपका अगर डेट खत्म हो जाता है उसके बाद में आपको उसमें नहीं दिया जाएगा। तो उसके बाद में आपको बता दें right of the Admission of the reserve with the principal. Principal के पास सारा राइट रहता है कि अगर फेक सीट आप देते हैं, अगर गलत इन्फॉर्मेशन देते हैं तो आपका प्रिंसिपल जो है आपका फाइनल डिसीजन लेकर के आपका हटा सकते हैं। तो ये चीज़ आप देख लीजिए।
ये आपका निकला हुआ है Doranda college ranchi का। तो इसी तरह से आपको बता देना चाहेंगे कि इसमें आपका जिनका भी नाम आया है, आप नाम देख लीजिए और उसके साथ में आप अपना Admission ज़रूर ले लीजिए। वहीं बात करें आपका, जैसे कि आपका बात करें कि आर्ट्स के लिए, तो आर्ट्स के लिए भी सारा निकाला गया है, जैसे बंगाली, इकोनॉमिक्स, हिंदी जो भी है अपना आपका सारा का लिस्ट निकल चुका है। केमिस्ट्री हो गया, साइंस में या तो बॉटनी, मैथमेटिक्स, फिजिक्स, जूलॉजी सबका निकाला गया है। आप जल्दी से अपना Admission ले लीजिए। लास्ट डेट आपका इक्कीस दस दो हज़ार बाईस तक है। और बने रहेंगे हर तरह का अपडेट के लिए पाने के लिए NKP Production के साथ। लाइक शेयर सब्सक्राइब करके बगल के बेल आइकन को भी जरूर दबा लेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।